जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी जो मैं Jac Board यानी कि क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का जो पेपर लीक हुआ था उस पेपर पे मैंने वीडियो बनाया था। अब जो है इस पे सवाल उठने लगा है, जो मेन जो काम हो रहा है ना अब से स्टार्ट हो रहा है कि अब जो क्या होगा वो अब से स्टार्ट होगा, क्योंकि मैंने कभी सोचा नहीं था कि दस हज़ार लोगों द्वारा उसको लाइक किया जाएगा, दस हज़ार व्यूज आ जाएगा, है ना। तो अब जो है अब इसका मेन जड़ है, अब आप लोगों को साथ देना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं उस डाउट को क्लियर करना चाहता हूं जो लोग बोल रहे हैं ना कि जैक का पेपर लीक नहीं हुआ है, है ना, वो चीज़ उसको मैं सबसे पहले कंप्लीट करना चाहता हूं। सबसे पहले आपको कल के अखबार में जो हिंदुस्तान में दिया हुआ था वो दिया हुआ था, यहाँ पे आप देख सकते हो कि Jac Board की इंटरमीडिएट फिजिक्स विषय की परीक्षा गत बुधवार को हुई थी, है ना। इस परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक होने की बात सोशल मीडिया में किया जा रहा है। इसे लेकर ट्विटर के माध्यम से जो अभिजीत सिंह हैं, जो सर हैं, वो भी भाई जी हैं, है ना, शिक्षा मंत्री में मतलब शिक्षा मंत्री से सत्यता की जांच की मांग उन्होंने किया है। जिला स्कूल के कुछ छात्रों ने बताया कि परीक्षा दो बजे से शुरू होनी थी, लेकिन एक बज के पच्चीस मिनट पर ही पेपर एक सोशल मीडिया पर चल रही थी, है ना। छात्रों ने बताया कि कुछ मोबाइल पर भी प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर भेजी गई है। इसके बाद एक सोशल मीडिया चैनल पर भी पेपर लीक होने की सत्यता की जांच, मतलब जो हम लोग जो वीडियो बनाए उसके अकॉर्डिंग कि जो बात किया जा रहा है कि सोशल मीडिया जितने भी चैनल्स वाले हैं, चैनल्स वाले भी क्या कर रहे हैं कि सत्यता की जांच करने को बोल रहे हैं कि बताइए कहाँ तक सच्चाई है, कहाँ तक क्या है। मेन मकसद हम लोग का भी है ये वाला है। लेकिन जो मैं वीडियो बनाया था उस वीडियो में मैंने पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस के साथ एकदम मैंने बोल दिया है कि हाँ पेपर लीक हुआ था और उसका प्रूफ भी अभी हम आपको देने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी आकाश कुमार जी का कहना है कि ऐसा कोई मामला संज्ञान में नहीं आया है, सभी केंद्रों पर परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से अभी तक हुआ है, ठीक है। इस मैटर पे थोड़ा सा हम बोलना चाहते हैं कि आकाश कुमार सर जो हैं इन्होंने बताया कि कोई भी मामला ऐसा संज्ञान में नहीं आया है। मैं बताता हूं, अभी उनको भी भरोसा हो जाएगा शायद। आप लोगों को काम है केवल सिर्फ और सिर्फ इतना, सिर्फ और सिर्फ इतना है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, चाहे वो कोई भी हो, टीचर्स हो, अधिकारी हो, है ना, मीडिया वाले हो, है ना, सभी के पास आपको जो है शेयर करना है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आकाश सर जो होंगे ये निरीक्षण करने वाले हैं। तो जो जिला शिक्षा पदाधिकारी जब एग्जाम सेंटर पे जाते हैं तो एग्जाम सेंटर पे वो निरीक्षण करते हैं, ना कि टेलीग्राम पे। अब मैं खुलेआम बता रहा हूँ। और जो पेपर लीक हुआ है ना वो टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे ये सब जो अपलोड हुआ है तो टेलीग्राम पे उनको निरीक्षण करना चाहिए। तो भाई उस सेंटर पे जो एग्जाम सेंटर पे वो जो आ, मतलब कर रहे हैं निरीक्षण, तो उनको तो एग्जाम सेंटर के बारे में पता है ना भाई साहब। यहाँ पर तो पॉइंट इसी जगह पे उन्होंने एक लाइन में बोल दिया कि ऐसा कोई संज्ञान में नहीं आया है, सभी लोग मैटर को बंद कर दिए, जो कि गलत है, है ना। मैं आपको टोटल प्रोसेस बताता हूँ कि आपको करना क्या है, वीडियो क्लास तक बने रहना।
सबसे पहले उनका गलती यहाँ पे यह है कि वो और भी जांच नहीं कर रहे हैं, वे एक लाइन में क्या कर दिए, मैटर को ख़त्म कर दिए, जो कि गलत है। उनको एक लाइन में मैटर को ख़त्म नहीं करना चाहिए था। सत्यता की जांच होना बहुत ज़रूरी है, सत्यता की जांच हो जाएगा। थोड़ा सा जांच करने में क्या जा रहा है, मान लीजिए अभी हम आपको एविडेंस दिखाएंगे ना, तब सब आप लोग भी जांच कर सकते हैं। पहला पॉइंट तो यहाँ है। अब दूसरा पॉइंट जो है, आपको हम एक वीडियो दिखाना चाहेंगे। ये वीडियो मेरे को दिया सबसे पहले कौन, वो पहले समझिए। मेरे कुछ स्टूडेंट्स जो ऑनलाइन है, क्योंकि भाई यूट्यूब चैनल है, पूरे ऑल ओवर झारखंड से मेरे पास स्टूडेंट्स हैं, तो वहाँ से ही आता है जहाँ से पेपर लीक होता है। ये स्टूडेंट्स जो है कितना प्रेजेंस ऑफ माइंड लगाया कि सबसे पहले वहाँ पर गया, पेपर लीक हुआ था, एग्जाम देकर निकला, वहाँ पर देख लिया क्या चीज़, स्क्रीन रिकॉर्डिंग सबसे पहले ऑन किया और सबसे पहले मेरे पास भेजा कि सर ऐसी ऐसी बात है। इसके बाद मैं बोला हूँ भाई साहब, ये नहीं कि मैं गढ़ के बोल रहा हूँ, अपना मन से मैं नहीं बोल रहा हूँ। अभी आप पहले वीडियो देखो।
फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ कि आप देख सकते हो कि जो हमारा फिजिक्स का जो पेपर था वो टफ तो था ही, बट एग्ज़ाम से पहले लीक हो गया था, जो कि मैं कहाँ लीक हुआ था वो भी मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक चैनल है जो कि क्लास ट्वेल्थ जैक साइंस है। तो मैं यहाँ पर चल के आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस चैनल पे एग्ज़ाम से पहले, हमारा एग्ज़ाम था टू पी एम को या वन, आप उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये पेपर पोस्ट हो चुका है जो कि हमारे एग्ज़ाम का था। आप क्वेश्चन भी मैच कर लीजिए। जो बच्चे पढ़ के गए थे उनका तो उतना मार्क्स आया नहीं। मैं अपना ही बता देता हूँ कि मैंने पूरी साल मेहनत की बट उतना अच्छा नहीं आया। और जो बच्चे मेहनत नहीं कर रहे हैं और उनसे ये पेपर लीक होके अच्छा नंबर ला रहे हैं। तो फ्रेंड्स, यही मुझे आपसे कहना है कि मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में एक ट्विटर का लिंक दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर लिंक पे क्लिक करना है डिस्क्रिप्शन वाले से। और फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो जो हमारे फिजिक्स के सर हैं उन्होंने पोस्ट किया है ट्विटर पे। तो आपको यहाँ पर रीट्वीट का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पर रीट्वीट कर दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि हमारे जो जैक के जो अध्यक्ष है, जो शिक्षा मंत्री जी हैं, उन तक ये बात पहुँच जाए और वो हमारे लिए कुछ ना कुछ सॉल्यूशन करें।
तो देखा आपने वीडियो, वीडियो देखने के बाद आपको क्या लगता है कि क्या पेपर लीक होने का जो हल्ला हो रहा है, जो मैं चिल्ला रहा हूँ गला फाड़ फाड़ के, क्या झूठ है? अब मैं कुछ स्टूडेंट्स का कमेंट दिखाता हूँ। अगर ये झूठ होता तो मेरा पिछला वीडियो जो था उस पर कोई हमें गाली भी दे सकता था, कोई लोग हमें बोल भी सकते थे कि सर पेपर लीक नहीं हुआ है, आप जो है झूठ बोल रहे हैं। पूरे स्टूडेंट्स को पता है, पूरे झारखंड को पता है, पूरे मीडिया वालों को भी पता है, बस वे एविडेंस के चलते रुके हुए हैं कि काश हमें कोई प्रमाण मिल जाता, उसके बाद हम ये करते हैं। देखिए, आप सभी विद्यार्थियों से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि मेरे से जितना हो रहा है ना, मीडिया के सहारे, अखबार के सहारे, सब चीज़ से हम लोग जो है साथ दे रहे हैं। अब आगे देखिए क्या करता है कि कोई डिसीजन देना हम लोगों का काम नहीं है, हम लोग बस बता सकते हैं। आप सभी लोगों का कहना है कि एग्जाम री एग्जाम लो, अन्यथा एवरेज परसेंटेज दो सभी को फिजिक्स विषय में, ठीक है ऐसे। लेकिन चलिए हम लोग आगे बात कर लेते हैं। जो स्टूडेंट्स जो आपका जो कमेंट है वो सबसे पहले रावणी नाम के कोई हैं जो कि बोल रहे हैं कि हर बार का ये फ़ायदा है, बीच में हम स्टूडेंट्स लोग क्यों फंस जा रहे हैं। बार बार इलेवेंथ में पेपर लीक jac board का हुआ था, है ना, मतलब कि Jac board इलेवेंथ में भी ये लीक किया था। हमारी गवर्नमेंट है ही क्या बोले, यहाँ पे लोग गाली दे रहा है, वो गाली वर्ड हम लोग यूज भी नहीं कर सकते, बोल भी नहीं सकते, है ना। यहाँ पे यहाँ पे सिर्फ बोला है कि सिर्फ फालतू के ज्ञान देने दो भाषण में, वो भी कहाँ से रहता है ये चीज़। यहाँ पे जो आता है वो बक देता है, मुख्यमंत्री भी है और शिक्षा मंत्री भी, ऐसा ऐसा लोग, मतलब समझ रहे हो, ऐसा कमेंट स्टूडेंट लोग किया है, इतना आक्रोशित है कि हम लोग पढ़ भी नहीं सकते हैं भाई साहब, समझ जाइए। इसके अलावे एक और कमेंट आ रहा है कि यस सर, जो हम वीडियो बनाए थे उसके नीचे कि यस सर ये है कि पेपर वायरल हुआ था। देखिए पता चला ये है कि पेपर वायरल हुआ था यानी लीक हुआ था, बस यह कहना है कि एग्ज़ाम फिर से होगा, नहीं तो हम लोग आंदोलन करेंगे। बताइए स्टूडेंट लोग, स्टूडेंट लोग अब बोल रहे हैं आंदोलन करने के लिए। यहाँ की गवर्नमेंट को उनकी चेयर की फिक्र है। कितना बढ़िया बात, स्टूडेंट वर्ग में अभी ये सब पॉलिटिक्स वाला चीज़ भरना ही नहीं चाहिए था, लेकिन आप लोग का हरकत ऐसा है ना कि ऐसा कुछ करना पड़ रहा है। एकदम वीडियो को दबा के शेयर करना, ठीक है। इसके बाद बोला है कि चेयर की फिक्र है, एग्जामिनर्स को उनके जॉब की फिक्र है, मतलब जो एग्जामिनर्स हैं ना उनको अपना जॉब की फिक्र है, और जो पॉलिटिक्स वाले जो जितने भी नेता लोग हैं सभी को गवर्नमेंट लोग, उन लोग क्या है, उन लोगों का चेयर की फिक्र है। और जो सेंटर में जो प्रिंसिपल है वो प्रिंसिपल को अपने रेपुटेशन से मतलब है कि मेरा रेपुटेशन कहीं गिर न जाए, है ना, बाकी स्टूडेंट भाड़ में जाए उसका फिक्र किसी को नहीं है। क्या बढ़िया बढ़िया इमोशनल लाइन लोग भेज रहा है। इससे देखिए एक और लड़का फिर कमेंट किया, इसके इससे साफ पता चलता है कि झारखंड का कुछ नहीं हो सकता। जो लोग सुधारना चाहते हैं, मीन्स कि जो हम लोग आवाज़ भी उठाएंगे, है ना, तो उनके पास बहुत सारे रूल रेगुलेशन है कि आप आवाज़ मत उठाओ, आपको दबा दिया जाएगा, है ना, और वो भी कुछ नहीं कर सकते। अब मान लीजिए हम लोग भी क्या कर सकते हैं, इतना रूल रेगुलेशन है, पता चला ऊपर से कभी आदेश आ गया कि भैया वीडियो आपको क्या करना पड़ सकता है, डिलीट करना पड़ सकता है, तो क्या करेंगे, डिलीट तो कर देंगे, लेकिन मैं वीडियो डिलीट करने वाला नहीं हूँ, ये भूल जाइएगा आप लोग, है ना। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद गवर्नमेंट ऐसी हो वहाँ की जनता का कल्याण हो। तो यहाँ पे ये कहना है कि अगर यहाँ की गवर्नमेंट ऐसी हो तो यहाँ की जनता का कल्याण कभी नहीं हो सकता, हमारा फ्यूचर किसी को नज़र नहीं आ रहा है, समझ आ गया। इसके बाद देखिए एक और है, हम फ्री हैं हेमंत सोरेन जी, आधी ज़िंदगी एग्जाम देते रह जाएंगे, है ना, आप पेपर लीक करवाते रहो। अब बताइए, अब मैटर यहाँ पे है कि जो लड़के लोग हैं बोल रहे हैं कि एजुकेशनल मिनिस्टर पेपर लीक करवाया, जैक ने पेपर लीक कराया, हेमंत सोरेन ने कराया। भाई देखिए सरकार ने कराया क्या कराया उससे हमको मतलब नहीं है, लेकिन एक बात बताइए कि अगर कोई गलती करता है तो हम लोग किसको बोलते हैं, पूरे सरकार को दोषी मानते हैं कि नहीं? तो जो अगर पेपर लीक हो रहा है तो हम लोग किसको दोषी मानेंगे? सीधा दोषी मानेंगे कि जैक में ये होता है, जो सीबीएसई बोर्ड छोड़कर Jac board में एंट्री मारा है इलेवेंथ ट्वेल्थ में, उन लोग क्या बोलेगा कि सीबीएसई में तो चोरी नहीं होता था, है ना। सीबीएसई में तो पेपर लीक नहीं होता था। Jac Board ऐसा है तो Jac Board को तो गलत नहीं बोलेगा तो क्या बोलेगा। और Jac Board एक सिस्टम है, Jac Board एग्जाम लेती है, स्टेट बोर्ड है हमारे झारखंड का, तो उसको अगर गलत बोल देते हैं यहाँ पे गलत है, है ना। सिस्टम को गलत नहीं बोलेगा तो किसको बोलेगा? क्या हम कोई पार्टिकुलर इंसान को बोलें? क्या जो, जो गाइडिंग करा रहा है, जो चीटिंग करवा रहा है, क्या उस इंसान को बोलें? नहीं। यहाँ पे, यहाँ पे सभी लोग बोल रहे हैं कि हम लोग आंदोलन करेंगे। अब बताइए, स्टूडेंट लोग आंदोलन करेंगे तब क्या होगा? और भी एविडेंस चाहिए तो मेरे वीडियो में जाइए। कमेंट पहले thank you super ऐसा कमेंट आता था, लेकिन इस बार का कमेंट क्या है ना, रुला देने वाली कमेंट है। पूरा एक एक पैराग्राफ सभी लोग लिखा हुआ है। हम लोग ये नहीं कह रहे हैं कि पेपर हार्ड है, हम लोग बस ये कह रहे हैं कि पेपर लीक क्यों हुआ। और एक बज के पच्चीस मिनट पर पेपर लीक होना, समझ रहे हैं ना। ये बहुत सारे लोग जो है ना स्टूडेंट वर्क, बहुत सारे हमको बोल रहे हैं कि आप झूठों किच किच कर रहे हैं, झूठों के ये नहीं हुआ एग्जाम का हाल झूठों कैंसिल करा रहे हैं। सीधा मेरा सवाल आपसे है कि तब आपको क्वेश्चन मिला हुआ है, आपको उस टीचर से कनेक्शन था, आपको क्वेश्चन मिला और आपने चीटिंग किया, इसके भरोसे आप बोल रहे हो, है ना, या आपने पढ़ाई नहीं किया। यदि आप पढ़ाई करते तो आपको भी इसका दर्द पता चलता कि भाई जो पढ़ता है ना उसका क्या होता है। लेकिन एक और चीज़ हम कहना चाहते हैं सब सभी लोगों से, ठीक है ना, चाहे वो टीचर्स देखें, मेरे वीडियो टीचर्स भी देख रहे हैं, उस, उस टाइम से जब से मैंने ये बात बोली तब से टीचर्स भी देख रहे हैं। मैं सभी से हाथ जोड़कर एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि सर यदि एक बच्चा फेल होता है ना आईएससी में, एक बच्चा यदि फेल होता है ना, तो उस घर का उस दिन का क्या बोले हम, पूरा कि कौन सा स्थिति हो जाता है ना, दयनीय स्थिति हो जाता है, पूरा उम्मीद खत्म हो जाता है। और यहाँ पे फेल होने का रीज़न वो लड़का नहीं बनेगा, क्योंकि वो लड़का एग्जाम दिया था और बढ़िया से एग्जाम दे रहा है, लेकिन बात कहाँ पे है कि पेपर लीक हो रहा है, उसकी वजह से एग्जाम को बार बार कैंसिल करना पड़ रहा है। मेरा सवाल आपसे ये भी नहीं है कि बार बार एग्जाम को कैंसिल करो, पोस्टपोन करो। मेरा मतलब ये है कि एक बार अच्छा सिस्टम में ऐसा हो क्यों रहा है, मेरा सवाल ये है, है ना, क्योंकि आज से कुछ साल पहले तो पेपर लीक नहीं होता था। यहाँ पे लोग पैसे को चलते पेपर को बेच दे रहे हैं। हम तो साफ ये मानते हैं ना, पेपर को पेपर खरीदने के लिए लोग पैसा दे दे रहा है, और क्या बोले सब गद्दार हो गया यहाँ के लोग। जितने स्टूडेंट का दर्द को दर्द जो है कौन समझने वाला है? सरकार समझती है क्या? सरकार समझती है? अच्छा एक और चीज़, हेमंत सोरेन जी बोले थे एक वीडियो में कि जो टॉपर बनेंगे, first rank, second rank, third rank लाएंगे, उनको दो लाख, तीन लाख, एक लाख रुपया जो है दिया जाएगा, इसके साथ ही लैपटॉप और फ़ोन दिया जाएगा। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि टॉपर को आप कैसे पहचानोगे? यहाँ पर तो सिस्टम द्वारा पेपर को लीक कर दिया जा रहा है। पेपर लीक करने के बाद क्या हो रहा है कि जो नहीं पढ़ा ना वो तो, तो टॉप कर जाएगा ना, 98, 99% ला लेगा, तब उसको तो मिल जाएगा वो सब चीज़। और हमें वो सब चीज़ से मतलब नहीं है। तीन लाख दो लाख रुपया अगर ये लड़का जो सक्सेस होगा ना तो बहुत ज़्यादा कमाएगा। लेकिन आप एक अंदाज़ा लगाइए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी कि आप जब इस टाइप की अगर जो बातें कर रहे हैं, अब बताइए पेपर लीक हुआ तो उस पर क्या कार्रवाई होना चाहिए? क्योंकि पेपर लीक हुआ, जो नहीं पढ़ा वो भी टॉप कर सकता है, तो जाकर उसको दे दीजिएगा। और जिसमें जो रियल टैलेंट जो छुपा हुआ है, जो रियल पढ़ाई किया है तीन सौ पैंसठ दिन, उस इंसान के बारे में आपका क्या कहना है?
क्या मैं कहाँ पे गलत वर्ड का यूज कर रहा हूँ, सब आप लोग बताइएगा, ठीक है ना। और जो स्टूडेंट्स वर्ग जो बोल रहे हैं ना कुछ परसेंट, 0.01%, क्योंकि 99.9% क्या बोल रहे हैं कि नहीं सर ये गलत हुआ हम लोग के साथ, तो 0.01% जो लोग हैं ना वो हमें बताइए कि कहाँ पे मैं गलत हूँ। आपको एविडेंस मिल गया ना। अब आपको हम एक चीज़ और बताना चाहते हैं, एक घर का अगर एक स्टूडेंट फेल होता है तो उस घर का उस दिन का खाना नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि पूरा लगता है कि पहाड़ टूटा है। और हम जानते हैं कि फेल कौन होता है, फेल होता है जो पढ़ रहा है वो फेल होगा इस जगह पे, मतलब इस वाले मॉडल से, मतलब पेपर लीक होने के बाद वाले मॉडल से कि जो पढ़ रहा है ना वो इंसान फेल हो सकता है, और जो नहीं पढ़ रहा है ना वो पास हो रहा है फर्स्ट डिवीजन से। अब मैं आपको बताता हूँ कि यदि एक स्टूडेंट फेल होता है ना तो उसका एजुकेशन से भरोसा उठेगा। और यहाँ पे लड़का लोग कमेंट की थी, एक लड़की कमेंट की थी सीमा नाम के, वो हमें ये बता रहे थे कि सर हमको एग्जाम सेंटर पे जाने में पता है कितना टाइम लगता है, रास्ता नहीं है, पैदल जाते हैं, चार घंटे का टाइम लगता है, चार घंटे के टाइम लगता है। और हम लोगों को मान लीजिए पेपर लीक हो गया, एग्ज़ाम हमने बढ़िया दिया और पेपर लीक होगा, बार बार एग्ज़ाम कैंसिल करने और पोस्टपोन करने की वजह से। अब बताइए कि घर वाले इतना प्रेशराइज कर रहे हैं अन्य कामों के लिए, आप जानते हैं एक लड़की का जीवन कितना कठिन होता है, इतना प्रेशराइज कर रहे हैं, फैमिली प्रेशर है, अब हम फैमिली प्रेशर का तो नाम नहीं लेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। अब बताइए कि हम लोग ज़िंदगी भर पढ़ते रहें, दो प्रकार से नुकसान हो रहा है। अगर एग्ज़ाम बार बार ले रहा है तब तो मान लीजिए तो दिमाग तो खिचड़ी बना हुआ है, सबसे पहला चीज़। दूसरा पॉइंट कि यदि एग्ज़ाम को पोस्टपोन करेगा ना तब भी दिक्कत है, क्योंकि स्टूडेंट को बार बार ट्वेल्थ ही नहीं ना पढ़ना है, उनको आगे भी तो पढ़ाई करना है, आगे पढ़ने के लिए भी तो उनको आगे के लिए तैयार करना है, पूरा चीज़ प्रिपेयर होना है अपने आप को। क्या कहते हैं इस बारे में ये भी बताइएगा। अगला पॉइंट एक और है, यदि एक स्टूडेंट के साथ अगर इस प्रकार की हरकत होता है तो समझिए यहाँ पे लाखों स्टूडेंट्स हैं, लाखों, तो ये लाखों स्टूडेंट्स के घर में अगर इस टाइप का प्रोसेस होता है तब क्या कीजिएगा। बिहार बोर्ड इस टाइप का होता है, बिहार बोर्ड में पेपर लीक होना कोई बड़ी बात नहीं है, चोरी करना कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। लेकिन झारखंड भी ये चीज़ फॉलो करने लगा यार दो सालों से। देख रहे हैं इलेवेंथ में भी आप लोग का पोस्टपोन हो गया था। मान लीजिए लड़का एक ही चीज़ को देगा तो सेशन तो लेट होगा, सेशन लेट होगा, रिजल्ट लेट करेगा। इसके बाद कितने लोगों का एडमिशन नहीं होता ट्वेल्थ में रिजल्ट लेट आने से। भाई साहब मैं बता दूं बीएससी में एडमिशन लेट से होता है उन लोगों का, क्योंकि कुछ कॉलेज ऐसे होते हैं ना जो पहले से अप्रैल मई में ही कर देते हैं, यहाँ पे जुलाई में जैक रिजल्ट जारी करता है। समझ आ गया? तो ये पॉइंट थोड़ा सा समझना पड़ेगा, मैं कहाँ पे गलत हूँ, मैं कहाँ पे करेक्ट बोल रहा हूँ, ये सब चीज़ आपको बताना है और वीडियो को उसी एंगल से शेयर करना है जिस एंगल से आपने पिछला वीडियो को सपोर्ट किया था। एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे द्वारा जितना भी प्रयास हो रहा है मैं कर रहा हूँ, मीडिया वाले, अखबार वाले, सबके साथ मिलकर, है ना, और सभी लोग साथ भी दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि आप लोग हमारे साथ हैं। हमने कभी सोचा नहीं था कि आप लोग इतना साथ दोगे मुझे, अगर इस प्रकार की हम आवाज़ उठाते हैं तो।
हमें बोलने की आज़ादी है, स्वतंत्रता की आज़ादी है, हम लोग आवाज़ उठा सकते हैं। और मैं एक माध्यम हूँ भाई साहब। लोग बोल रहे हैं कि तुम्हारा एग्ज़ाम ख़राब गया होगा इसलिए चोरी कर रहे होगे। भाई हम लोग लिख कर एग्ज़ाम पास हुए हैं, आपको मैं बता दूं, एग्ज़ाम लिख कर उस समय पेपर लीक नहीं होता था। ट्वेल्थ हम लोग पास हैं, समझ आ गया, हम लोग ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन में तो पेपर लीक नहीं होता है, बाकी चीज़ों में क्यों नहीं लीक होता है, और पहले आज से तीन साल पहले लीक क्यों नहीं होता था, है ना। तो ये कहने वाले भूल जाओ कि आप लोग अभी, आप लोग पे भी हो सकता है, अगर समझो कि आपके फ्यूचर की बात है, है ना, आज अगर ये हो रहा है तो आने वाले तीन चार सालों में क्या होगा, तब तो पूरा Jac Board भी खरीद लेगा। मान लीजिए जिसके पास जो पैसा है वो तो पूरा बोर्ड को खरीद सकता है ना। कुछ लोगों के चलते पूरा सिस्टम बदनाम है, पूरा आर आई पी जैक नारा लग रहा है यहाँ पे, है ना, आर आई पी जैक, यहाँ पे हाय हाय का नारा हमारे, जा कमेंट बॉक्स में देखो तो यार, पहले जाकर देखो कमेंट बॉक्स में, वो तो देखने वाली चीज़ है ना। तो अब बताइए कहाँ पे क्या है। अब एक और चीज़, मैंने ट्वीट किया हुआ है फिर से, मैं अपना ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया हूँ, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है। हालांकि अभिजीत सिंह ने किया है, सुपर कॉन्सेप्ट क्लास है ना, इन लोगों ने किया है, और मैं भी ट्वीट कर रहा हूँ। अब जाकर मेरे अकाउंट को जाकर फॉलो करो, सभी लोग ट्विटर अकाउंट बना लीजिए और जाकर रीट्वीट करने पे दम मत लीजिए। कुछ हो या ना हो, एग्जाम कैंसिल हो या ना हो, लेकिन एक बात तो पता चलना चाहिए ना कि स्टूडेंट्स भी जागरूक हो रहे हैं, क्योंकि जब तक सो के रहोगे ना तब तक कुछ नहीं होने वाला है। मैं इतना बता दे रहा हूँ, हम लोग लड़ने वाले नहीं ना है, स्टूडेंट्स को लड़ना क्या होता है और हम क्या है, हम माध्यम है एक प्रकार से। मान लीजिए हम लोग न्यूज़पेपर का सहारा क्यों ले रहे हैं, क्योंकि न्यूज़पेपर एक माध्यम है। प्रॉब्लम तो आप लोगों के पास है ना, हमारे पास तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे है कि हम लोग भी एक प्रकार के टीचर वाले कैटेगरी में आते हैं, पेशे से शिक्षक कहलाते हैं, तो शिक्षक का यह हक बनता है कि स्टूडेंट के लिए लड़ाई लड़ा जाए, समझ आ गया। और आप लोग जो है इस चीज़ को और भी मतलब आप लोगों को मतलब सपोर्ट की वजह से जो है ना हम लोगों में हिम्मत आती है। नेक्स्ट चीज़ कि हम एक माध्यम है, हम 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 पे जो आरोप लगाएगा ना उसका मैं एक कर से हिसाब कर सकता हूँ। लोग यहाँ पे जो चोरी किए हैं ना, जो चोरी किए हैं और जो चीटिंग किए हैं, उन लोग का आप जाकर मेरा कम्युनिटी टैब को देख लेना कि आप पे हम कंप्लेन करेंगे पर्सनल, और आपके चैनल पे कंप्लेन करेंगे। भाई मेरा पब्लिक न्यूज़ चैनल नहीं है कि तुम कंप्लेन कर दोगे, पहले एक बात का याद रखना, समझ आ गया। और जिनको भी कोई डाउट हो ना कि हम कहाँ पे गलत बोल रहे हैं, आप हमारे इंस्टा आईडी पे सबसे ज़्यादा ट्विटर पे जाकर अकाउंट पे फॉलो कर लो। ट्विटर अभी लिंक हम दे रहे हैं नीचे, ट्विटर पे जाकर रीट्वीट करो सबसे पहले और जाकर फॉलो कर लो, वहाँ पे मैसेज करो, हम रिप्लाई आपको देते हैं। क्या जब तक सो के रहोगे तब तक कुछ नहीं होगा, ज़िंदगी भर कुछ ले जाओगे, याद रखना। अभी ये वो समय है जिससे जंग लड़ा जा सकता है। सरकार को ये पता तो चले कि भाई पेपर लीक हुआ था, ये हम लोगों के कमियों के चलते क्या नहीं हुआ। और वायरल एक ऐसा चीज़ है ना, सोशल मीडिया अस तस सरकार को गिरा सकती है। हम लोग कोई फेक चीज़ नहीं बना रहे हैं, यहाँ पे जो है पूरा एविडेंस के साथ बना रहे हैं। स्टूडेंट का मुझे सपोर्ट की सख्त आवश्यकता है। अभी आप लोग का एग्जाम भी है ना, इसलिए हम थोड़ा इधर ऑफलाइन क्लासेस में भी, इधर भी हम डिस्टर्ब थोड़ा रह रहे हैं। अब जो है मेन फैसला की बात क्या है, वो है कि जैक को एग्ज़ाम को री एग्ज़ाम कराने की ज़रूरत है फिर से, है ना, और डेट को पाँच तारीख से आगे और दस तारीख से कम, मतलब दस अप्रैल से इधर और पाँच तारीख पाँच अप्रैल के बाद इधर पोस्टपोन कर सकता है। समझ आ गया? क्योंकि उधर लोग नीट का तैयारी कर रहे हैं, दोनों प्रकार से नुकसान है ना, आगामी भी तैयारी करना है, पीछे वाला एक चीज़ इंसान नहीं पढ़ाई करेगा। ऐसे लोग तो ऐसे ही करते हैं। जो चौबीस तारीख का एग्जाम था उसको भी आपको पोस्टपोन करना पड़ा, क्योंकि आपको पता ही नहीं रहता है कि हब और गब क्या होता है, है ना। अंधे में कनवा राज आप लोग बन गए हैं, और सबसे ज़्यादा स्टूडेंट को हम दोषी मानते हैं यहाँ पे कि आप लोग आवाज़ नहीं उठाते हैं। आवाज़ हड़ताल पे हड़ताल, आंदोलन पे आंदोलन कर दो ना, न्यूज़ मीडिया की कमी नहीं है आज के समय में, ठीक है। हम लोग इस, हम लोग टीचर कैटेगरी में आते हैं, हमारा कोई न्यूज़ चैनल नहीं है, हम लोग इतना बोल रहे हैं ना खुलकर, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। और मैं उन चैनल्स को भी थोड़ा सा उनसे हम निवेदन करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए सुपर कॉन्सेप्ट क्लास हो गया, बहुत सारे क्लासेज हैं, है ना, झारखंड में बहुत सारे स्टडी चैनल भी हैं, क्या उन लोग आवाज़ नहीं उठा सकते हैं? और आवाज़ उठाते भी हैं तो पता है क्या करते हैं, कल हम देखें सुपर कॉन्सेप्ट क्लास वाले सर का हम वीडियो देखें, वे क्या कर रहे हैं कि एक ही जो चीज़वा है ना उसी चीज़वा को पढ़ दे रहे हैं कि आकाश कुमार ने निरीक्षण किया, संज्ञान में नहीं मिला। भाई गलत है ना, यहाँ पर तो आपको बोलना पड़ेगा, आप बोल नहीं रहे हो ना, ये सबसे बड़ी बात है। एक और चीज़, एग्जाम में एवरेज परसेंटेज दिया जाए, इस चीज़ का मांग करो कि एग्जाम में एवरेज परसेंटेज दिया जाए या एग्जाम को री एग्जाम लिया जाए, बस इतना ही कहना है हम लोगों का। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और बताइएगा आप लोग कि क्या करने वाला है, क्या इसी प्रकार से झारखंड का एजुकेशन सिस्टम, एजुकेशन पॉलिसी में सुधार होगा? Tell me now.